Hey friends, what's up? Well, I am again here with a new video and with a new chapter. So, without wasting any time, let us start the video. So, आज का हमारा chapter है बच्चों, square and square roots. तो देखो, ये करने से पहले एक ब्रीफली introduction दे देती हुँ मैं. तो बच्चों, square क्या होता है और square roots क्या होता है? पहले हमें ये पता होने चीए है ना, तभी हम chapter start कर सकते है अपना. तो देखो, square क्या होता है बच्चे? जैसे मानलो तुम्हारे पास एक number given है 2. अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि मुझे इस number का square find out करके दिखाओ. तो बच्चों, square का मतलब होता है कि उस number को उसी number से multiply कर देना, ठीक है जी? जैसे 2 multiply 2, ठीक है? 2 multiply 2 क्या हो जाएगा? 4. तो ये क्या बन क्या मेरा? ये 2 का square हो जाता है. तो इसको क्या से read करेंगे? 2 का square, ठीक है जी? तो अब जैसे हम ये read में करते हैं, x square, इसको बोलते हैं, x square, अब ये x square क्यों बोलते हैं हम इसको? क्योंकि ये कैसे मिलके बना है? ये x को x से ही multiply करने से बना है, जब यहाँ पे base सेम होता है, और variables की हम multiply करते हैं, तो powers क्या हो जाते हैं, हमारी add, तो 1 प्लस 1 पावर क्या हो जाएगी? 2, तो ये कैसे बना है हमारा, ये दो same numbers की multiply करने से बना है, तो बेटा, square क्या होता है? अगर हमें, मालनो, किसी भी number का square निकालना है, तो हम कैसे निकाल सकते हैं, हमें क्या करना पड़ेगा? उस number को उसी से multiply करना पड़ेगा, ठीक है? तो वो हो जाता है हमारा square, अब square root क्या है, तो फिर, ये भी सोचने वाली बात है, तो देखो, अगर मालनो, हमारे पास ये given ह है बिटा, कि 49 given है, ठीक है? और तुमसे ये पुछा जाए, कि ये number जो है ना, ये किसका square है? तो हम क्या से पताएंगे बिटा, हमें क्या करना होता है उस time पे? हम ना ऐसे prime factorization करते हैं, कर रखा है ना, सबने पहले, ये ऐसे prime factorization करते हैं हम इसकी, तो इसको divide करके देखेंग इस 49 को हम क्या लिख सकते हैं? 7 multiply 7, है ना? अब मैंने क्या कहा था तुमसे कि square क्या होता है हमारा, जब हम एक number को उसी number से multiply कर दें, तो यहाँ पे 7 को 7 से ही multiply कर दा, तो answer कितना आ गया? 49, यानि कि ये 7 का square है हमारा, ठीक है जी? अब मैं तुमसे पूछना चाहते हूँ कि square root of 49, 49 का square root बताओ, तो बेटा square root का मतलब होता है कि जो जिस number को उस number से multiply करने से हमारा answer आया है square का, ठीक है? यानि कि यहाँ से 49 किस से multiply करने से answer आया है? 7 को 7 से, तो यहाँ से square root जो है 49 का वो कितना हो जाएगा हमारा 7, ठीक है जी? समझ आ गया है सबको? इसको square root भी बोलत और notation क्या होती है? जी square root की ये वली, ठीक है? अब जैसे मालो यहाँ पर मैंने ये लिख दिया, तो इसका क्या मतलब है वेटा, तुमसे क्या पुछा गया? तुमसे पुछा गया square root of 4, तो कैसे निकालो कि तुम 4 के prime factorization करोगे, 2 से जाएगा, फिर 2 से जाएगा 1 पे, तो य पेर भी हमेशा same number के साथ ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि तुम 2 का pair 3 के साथ बना लोगे, तो 2 का 2 के साथ पेर बना दिया, अब यहाँ से क्या बाहर आएगा? 2 बाहर आएगा, ठीक है? तो 4 का square root कितना आ गया हमारा? 2, समझ आ गया है सबको? तो ये था छोटा सा introduction, अब ह which of the following natural numbers are perfect squares? तो देखिए, एक काम करते हैं, पहले न, इससे पहले कुछ और terms मैं तुम्हे न, समझा देती हूँ, यहाँ पे, question करने से पहले, तो देखो, एक तो square समझाना था मुझे, वो समझ आ गया है, सबको square root बताना था, वो भी सबको पता चल गया, अब एक word आता है, बिटा, perfect square, क्या word होता है, perfect square, तो अगर तुमसे कोई यह पूछ ले, किसी number को देखे, कि वो perfect square बनता है या नी बनता, तो तुम देखो कैसे निकालोगे, मालनो तुमसे यह पूछा जाए, कि 48 किसी भी number का perfect square है या नहीं है, या फिर यह जो number है, यह perfect square है या नहीं, simple इतना ठीक है, तो perfect square क्या होता है बिटा, अगर हम इसकी factorization जब करें, prime factorization, तो हर number का pair बन जाए, ठीक है, तो देखो, कैसे, अगर मालनो 48 की prime factorization करें, 2 से divide करेंगे, इसको 2, 2 जा, 4, 2, 4 जा, फिर 2 से करेंगे, 2, 1 जा, 2, 2, 2, जा, फिर 2 से करेंगे, 2, 6 जा, फिर 2 से करेंगे, 2, फिर 3 से करेंगे, 1, ठीक है, अब ये जो prime factorization इसकी आती है, बचो यहां से, तो अगर यहां पे सारे numbers के pairs बन जाते है, जैसे, देखो, 2 का pair बन गया, ठीक है, फिर 2 का pair बन गया, ठीक है, अब ये 3 जो है, क्या इस 3 का pair बनता है, क्या यहां पे एक और 3 है, यहां पे नहीं, तो अगर बिटा हर एक number का pair बन जाता है, तो तो वो number होता है perfect square, otherwise हम उस number को क्या कहेंगे, not perfect square, ठीक है, मतलब perfect square नहीं है, simple सी बात है, समझा गया होगा सबको, तो perfect square क्या होता है, जिसके हम factorization करते हैं, तो pair बन जाए अगर सबका, अगर pair बनता है, तो वो perfect square है, अगर pair नह ही मनता, तो फिर वो perfect square नहीं है, ठीक है जी, ये सारी term समझा गये होगी सबको, तो ये था जी हमारा chapter 3 का introduction, अब हम next video में करेंगे, इसके question